हलो वेलकम यौल आज है 15 में और आप सभी के लाएं फिर से इक इनपॉर्टन वीडियो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं निफ्टी के डेली चार्ट्स पे हैमर केंडल आई है तो जब भी हैमर केंडल आती है तो मार्केट में क्या मूव अगला एक्सपेक्ट कर सकते हम मा होंगे जो डिसाइड करेंगा मार्केट को मदद करने के लिए इस हैमर केंडल के साथ की मार्केट कि इदर को जाएगा क्यूंकि डेली चार्ट्स पे मार्केट कुछ अंडिकेट करती है मलब कि आपको एक उसने हिंट दे दिया है केंडल बनाके मैं किस तरफ को जाओंगी और साथ ही साथ हमार को किन बातों पर नजर रखनी है जो यह पूरा हमार को बता दे कि हम पहले से त्यार हो जाए कि अब मार्केट इस तरफ को जाएगा हम किस साइड को खड़े हैं तो अगर आप डेली चार्ट पर देखो तो यह ला कैंडल बनी है यह कैंडल है है मर मतलब क्या होता पहले हम यह जान लेते हैं तो वहीं देखेंगे इसका मतलब होता है बुलिश ट्रेंड में रिवर्सल हमार को दिखने वाला है और इसकी स्मॉल बॉड़ी और लॉंग टेल होती है स्मॉल बॉड़ी यह होगी और इसकी लॉंग टेल यह होगे जिसको हम शै 30 मिनट्स के चार्ट पे जाएं इसके पूरे दिन की स्टोरी है यहां से यहां तक खत्म हुई तो कैसे ऐसे गया चार्ट वहीं देखोगे तो आप यहां सारी एवरेज़ वॉल्यूम है और वॉल्यूम के उपर का यह एवरेज जो लाइन है यह बनी वी यह दिखाती इससे उ आइव वॉल्यूम है बाकि आपको जो जितने भी रैड केंडल मैं आपके सामने मार्क कर रहा हूं तो चार आपको दिखेगी अवफ दैवरेज और ऑन्ली वन ग्रीन अवफ दैवरेज इसका मेंस क्या महलब की बेर मार्केट कहीं ना कहीं ज्यादा हावी पढ़ रही है ब क्या हाँ और दूसरी इनवाटव हैमर इसका मतलब क्या होता है यह भी आप देंक्या होती है इसकी ऐसे क्या होगया है यह धी आप इसकी स्मॉल बॉड़डी क्या होती है और ये लुक करता है हैमर के टाइप इसलिए हम उसको बोलते हैं इंवाइटेड हैमर और वहीं इसका मतलब क्या होता है बायर्ट आर बैक एंड इन दा गेम सेलर आर एक्जॉस्टेड मलब की सेल मारने वाले बेच बेच के ठगे हैं पर वहां बायर्ट कॉंटिन्यू आ रहे है तो दोनों केंडल से देखें इसका पूरे दिन के अपर होई टो है यह एक अब हमार को हमारे को अप्वारड मोवठ है ममारे वह देखने को देखने गनला और उसके ये केंडल मुवमेंट आई है तो मलब की अब प्राइस उपर जाएगा तो 30 मिनेट्स के चार्ट में वह दिख रहा है और वंडे की चार्ट में वह दिख रहा अब फैक्टर जो इसके साथ स्पोर्टिंग रहेगे क्यों हमार को यह भी जानना जुरूरी होता है फैक्टर क्य क्या बोलते हैं आपके साउथ कोरिया तो यहां पर जहां पर इन जगाओं पर पहले केसिज आने बंद हो चुके थे लॉक्डाउन एक्स्टेंट किया और केसिज वहां पर आने बंद होगे थे पर अब वहां पर द्वार से इंफेक्शन बढ़ता हुआ दिख रहा है वो भ केसिज बढ़े रहे हैं कि या घट रहे हैं तो हमारे को उस पर नजर रखनी है और किस स्पीड से बढ़ रहे हैं और दूसरी बात जो चाइना और युएस के बीच में चलते आ रहे हैं फेस्वन डील को लेकर वह बढ़ते वह नजर आ रहे हैं और ट्रंप ने तो अभी जिसका असर देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट पर और निफ्टी फिफ्टी में डाउन फॉल आ सकता है तो वहीं जीत रहे थे गेम वहां यह फैक्टर्स है जो बायर को मलब की बिगड़ती विस्तीती देख सकते और मार्केट नीचे जाता हुआ हमार को दिख सकता है तो वहीं अगर हम बात करें स्पोर्ट की तो लगवग हमार को 6011 पर हमार को स्पोर्ट डेफिनेटली देखने को मिल सकता है एक स्ट्रॉंग स्पोर्ट हमार को देखने को मिल सकता है पर वहीं अगर 3 डे आर्थ की चार्ट में आया हम तो हमने जहां पिछले कल की बात की थी 9,066 की strong sport देखने को मिलेगा तो आज वहाँ इसमें strong sport देखने को मिला और market ने जितनी बार इस level पे गया तो यहाँ पे अच्छी खासी buying देखने को मिली और हमार को reverse आता हुआ दिखा चार्ट पे जैसे आपने 30 minutes के चार्ट पे देखा तो कल अगर ये दो level जो हमारे 9,111 और 9,066 अगर तो next trading day में मंडे को gap up opening के साथ ये इसकी नीचे ही start होता है तो लगबग 8,888 के पास हम market को जाता हुआ देख सकते और वहीं अगर gap opening नहीं होता है और market यहीं sustain होता है फिर से ये एक बहुत ही critical level होंगे market को सम्हालने के लिए चाहाँ पे हमारे को फिर से buying pressure देख सकते तो अगर आप निफ्टी में put वारों की आप call लेते हो तो तो आपको ये levels definitely देखने है यहाँ पे आप entry की side को कर रहे हो यहाँ पे आपकी बहुत जादा most critical time होगा जब आप entry लोगे और market की दिर को भी एकदम से पढ़ सकता अगर यह level टूटा तो market दमागे से नीचे नहीं टूटा तो फिर एक बारी फिर से उपर तो यह critical level होते जहां पर आपको बहुत ही सो समझ के calls लेनी होती है लेने होते है तो इन points को आप छोड़ दिया कर यह अगर आप इसकी ऊपर लेते हो मतलब कि अगर माल मार्किट उपर खुलता है 9200 के असपास तो आपको एक चांस मिल जाएगा डेफिनिटली अच्छा कि आप उसमें निफ्टी में शौट सेल करें और नीचे आते हुए मार्किट आपको डेफिनिटली दिखेगा पर अगर आप 966 की रेंज में पुट को और कॉल के कॉल कमेंट्स में अपनी क्वाइडिस पूछिए कमेंट्स नहीं है तो अपना स्माइली छोड़ देजी यार समाइली से पता लगता है मैंने किसर हिसाब से आपके लिए वीडियो प्रपेर की आपको पसंद भी आया और मोटिवेशन के लिए लिए लाइक बटन डेफिनेटली द्वाइए अपना ख्याल रखें अपनी परिवार का ख्याल रखें थेंक यू फॉर वाचिंग दा वीडियो